स्प्राउट्स बहुत हेल्दी होते हैं, ये तो हम सब जानते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ लेकर के आई हूँ स्प्राउट से बनने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट और healthy recipe जो शायद आपने पहले नहीं खाई होगी। स्वाद इसका इतना मज़ेदार है कि एक बार अगर इस तरीके से इसे बना करके खाएंगे ना तो हर बार इसे खाना पसंद करेंगे, इतनी स्वादिष्ट बनती है ये। तो इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया एक टेबल स्पून ऑयल का, और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटा रफली चॉप किया हुआ प्याज। प्याज के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और साथ में इसमें जाएगा एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो इन सारी चीज़ों को इसमें ऐड कर देने के बाद हमें इन्हें हल्का सा चला लेना है जब तक कि इनका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। और जैसे ही इनका कलर चेंज हो जाए हम इसमें ऐड करेंगे half cup freshly grated coconut का। कोकोनट को सारी चीज़ों के साथ हमें भूनना है लो फ्लेम करके जब तक कि इसका कलर गोल्डन नहीं हो जाता। तो जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए, अभी आप देख सकते हैं इसका कलर हल्का गोल्डन होना स्टार्ट हो गया है। तो बस इतना ही इसे भूनना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। हल्का गोल्डन कलर होते ही गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इसके बाद इसका पेस्ट बनाएंगे। तो मिक्सचर हमारा यहाँ पर ठंडा हो चुका है और इसे हमने ऐड कर दिया है मिक्सर जार में। और इसमें ऐड करेंगे अब थोड़ा सा पानी, और पानी डाल के अब इसका हम एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। और पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे मेरे पास ढाई कप मूंग दाल के स्प्राउट्स। तो स्प्राउट्स बनाने के लिए मैंने मूंग दाल को ओवरनाइट पानी में सोक कर लिया था और नेक्स्ट डे एक सूती कपड़े से उसे बांध के हैंग कर दिया था। और थोड़ी थोड़ी देर में इसको स्प्रे करते रहना है आपको। तो दो दिन तक कपड़े में हैंग करके मैंने इसको पानी से स्प्रे कर लिया था और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रिजल्ट मिला है मेरे को यहाँ पर स्प्राउट्स का। अब मैंने यहाँ पे एक प्रेशर कुकर ले लिया और उसमें टू टेबल स्पून ऑयल के ऐड कर दिए हैं। और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए मैं इसमें यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा का। जीरा के साथ इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच सरसों दाना का। और इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लगभग तीन पिंच हींग के। और साथ में यहाँ पर जाएगा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, तो आप इसको ज़रूर ऐड कीजिए इस रेसिपी में। और कड़ी पत्ता को ऐड कर लेने के बाद इसको हल्का सा चला लेंगे सारी चीज़ों के साथ और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है हमको। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कट किया हुआ प्याज। और प्याज को हमें भून लेना है जब तक कि इसका कलर पिंक नहीं हो जाता। जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। प्याज का कलर चेंज हो चुका है, हल्का गोल्डन होना स्टार्ट हो गया है। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर का, एक छोटा चम्मच इसमें जाएगा लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और साथ में यहाँ पर जाएगा आधा छोटा चम्मच गरम मसाला का और आधा छोटा चम्मच इसमें जाएगा भुना हुआ जीरा पाउडर का। अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है ताकि मसाले जो हैं वो जल ना पाए। और जैसे ही मसालों से खुशबू आने लगे हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कट किए हुए टमाटर इसमें डाल लेंगे और टमाटर को सारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक इसको यहाँ पर भून लेना है मीडियम टू लो फ्लेम में जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो साथ में मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ स्वादानुसार नमक, तो वो आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर ऐड कर लें। अब नमक को अच्छे से मिला लेंगे टमाटर के साथ और इसे तब तक भून लेंगे जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और अब हम इसमें ऐड करेंगे पेस्ट जो हमने नारियल और बाकी चीज़ों से तैयार किया था, वो सारा पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। पेस्ट को इसमें ऐड कर देने के बाद इसे अच्छे से सारे मसालों के साथ मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम में इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इससे ऑयल रिलीज नहीं हो जाता। तो मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है यहाँ पर और इससे ऑयल भी रिलीज हो चुका है। तो इस स्टेज में हम इसमें ऐड करेंगे अब स्प्राउट्स को और स्प्राउट्स को इसमें ऐड कर देने के बाद सारे मसाले के साथ इसे अच्छे से कोट कर लेंगे और लगभग दो मिनट तक इस मसाले के साथ हम स्प्राउट्स को भून लेंगे। दो मिनट तक इसे भून लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी, क्योंकि हम ये थोड़ी ग्रेवी वाली रेसिपी बना रहे हैं तो इसमें पानी डालेंगे अब हम। तो मैं यहाँ पर लगभग सवा ग्लास पानी का ऐड कर रही हूँ, या जितनी आपको ग्रेवी इसमें चाहिए हो उतनी आप यहाँ पर पानी की क्वांटिटी तय कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिला लेने के बाद प्रेशर कुकर का लिड लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पे इस पे तीन सीटी आने देंगे। तो प्रेशर कुकर का प्रेशर रिलीज हो जाने के बाद आप देख सकते हैं रेसिपी हमारी तैयार है। तो अगर आपको थोड़ी और ग्रेवी चाहिए हो तो आप पानी की मात्रा इसमें बढ़ा सकते हैं। आखिर में इसमें ऐड करेंगे हरा पत्ता धनिया का। रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है सर्व करने के लिए। तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ स्टीम राइस के साथ। आप चाहें तो प्लेन पराठे या चपाती के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं।
तो अब मैं आपको इसे टेस्ट करके बताती हूँ कि ये कैसा बना है। इसमें थोड़ा सा नींबू ज़रूर डालिए खट्टे के लिए। टेस्ट बहुत बढ़िया है।
तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। हेल्दी होने के साथ साथ बहुत स्वादिष्ट भी है। मेरा ये वीडियो और ये रेसिपी अगर किसी भी रीज़न से आपको पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।